हेलो चिल्ड्रेन, मैं व्याकरण निधि से पाठ पाँच वचन आज आप लोग को पढ़ाने जा रही हूँ। तो आप लोग ध्यान से इसको सुनिए। आज देवम का जन्मदिन था। जन्मदिन पर उसने बहुत से मित्रों और रिश्तेदारों को बुलाया। वे सब उसके लिए बहुत से उपहार लाए। रात को उसने अपने सारे उपहार खोले और उनकी एक सूची बनाई। देवम का जन्मदिन था और उसमें बहुत सारे उपहार मिले। अब उसमें कौन से उपहार कितने मिले, उनकी सूची वह बनाने लगा। तो देखिए क्या क्या मिले। नंबर वन, एक साइकिल, एक फुटबॉल, एक बैट और गेंद, चार कमीजें, पाँच पेन, तीन घड़ियाँ, कुछ खिलौने। इतने सारे उपहार उसको जन्मदिन पर मिला। ऊपर बनाई गई सूची में रंगीन शब्दों को पढ़कर हम यह जान सकते हैं कि देवम के जन्मदिन पर मिले उपहारों में से कुछ वस्तुओं की संख्या एक और कुछ की एक से अधिक है। जैसे एक एक क्या क्या है वो देखिए, साइकिल, फुटबॉल, बैट, गेंद, ये सब कितने हैं? केवल एक एक हैं। अनेक में क्या है? कमीजें, पेन, घड़ियाँ, खिलौने, ये कितने हैं? अनेक हैं, मतलब एक से ज़्यादा हैं, एक से ज़्यादा हैं। कमीजें, पेन, घड़ियाँ, खिलौने एक से ज़्यादा हैं। ये एक हैं, साइकिल, फुटबॉल, बैट, गेंद, और ये अनेक हैं, कमीजें, पेन, घड़ियाँ, खिलौने। तो बेटा इसी तरीके से हम वचन को समझते हैं कि संज्ञा के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध हो उसे वचन कहते हैं। संज्ञा के जिस रूप से उसके एक, अभी हम एक के बारे में बताएँ, या अनेक, अनेक एक से ज़्यादा होने का बोध हो उसे वचन कहते हैं। तो संज्ञा के किसे कहते हैं? उसका आंसर यही है, संज्ञा के जिस रूप से उसके एक, जब कोई वस्तु एक हो तो वह एक कहलाएगी, मतलब एक वचन, या अनेक, एक से ज़्यादा हो तो मतलब उसको क्या कहेंगे? बहुवचन। होने का बोध हो तो उसे वचन कहते हैं। अब इस आधार पर एक और अनेक के आधार पर वचन हमारे कितने प्रकार के होंगे? दो प्रकार के। वचन के भेद, वचन दो प्रकार के होते हैं। नंबर वन, एक वचन, टू बहुवचन। अब एक वचन में बेटा आप लोग पहले भी समझ चुके हैं कि एक वचन में शब्द के जिस रूप से केवल एक संख्या का पता चले, एक वस्तु का पता चले, एक व्यक्ति का पता चले, पता चले, एक स्थान का पता चले, मतलब किसी भी चीज़ का, किसी भी वस्तु का, किसी भी व्यक्ति का केवल एक होने का बोध हो, केवल वह एक हो। मतलब शब्द के जिस रूप से केवल एक संख्या का पता चले, उसे एक वचन कहते हैं। जैसे लड़की लड़की एक है, किताब, पेंसिल, चूहा, टोपी आदि। मतलब शब्द के जो भी चीज़ या वस्तु या व्यक्ति या प्राणी एक होगा तो उसे हम क्या कहेंगे? एक वचन। नंबर टू, बहुवचन। बहुवचन में अभी इसमें एक था और बहुवचन में क्या है? एक से ज़्यादा। शब्द के जिस रूप से उसके एक से अधिक होने का बोध हो। एक से अधिक, अभी एक था, अब क्या हो गया? एक से अधिक। शब्द के जिस रूप से उसके एक से अधिक होने का बोध हो, उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे यहाँ लड़की था, लड़कियाँ हो गया, किताब, किताबें, पेंसिल, पेंसिलें हो गया, चूहा, चूहे हो गया, टोपी, टोपियाँ हो गई। तो अब बहुवचन, इसको बहुवचन में हम लिख रहे हैं तो यहाँ लड़कियाँ, किताबें, पेंसिलें, चूहे, टोपियाँ आदि। और इसको एक वचन में लिखे हैं तो लड़की, किताब, पेंसिल, चूहा, टोपी आदि। कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जिसको आप लोग ध्यान से सुनिए। सर्वनाम के भी वचन बदलते हैं। जिस प्रकार वचन के वचन बदलते हैं, एक वचन और बहुवचन होता है, उसी प्रकार सर्वनाम के भी वचन बदलते हैं। जैसे वह का वे, उसे का उन्हें आदि। और भी ऐसे शब्द हैं। वाक्य में वचन परिवर्तित होने से उसकी क्रिया में भी परिवर्तन आता है। बेटा, जिस तरीके से लिंग में परिवर्तन होने से उसकी क्रिया में परिवर्तन आता था, लिंग परिवर्तित होने से उसकी क्रिया में परिवर्तन आता था, उसी तरीके से वाक्य में भी वचन जब परिवर्तित होते हैं तो उसकी क्रिया में भी परिवर्तन आता है। जैसे लड़का पढ़ता है, अब यह हमारा लड़का भी एक वचन हो गया, पढ़ता भी एक वचन में हो गया, क्रिया भी हमारी एक वचन में हो गई और वचन भी हमारा एक वचन में हो गया। नंबर टू, लड़के पढ़ते हैं। अब यहाँ क्रिया हमारी बहुवचन सॉरी वचन हमारा जो है, यहाँ हमारा वाक्य जो है बहुवचन में है, यहाँ लड़का जो है वो हमारा बहुवचन में है और क्रिया भी हमारी बहुवचन में है। मतलब संज्ञा हमारा जो है लड़का एक संज्ञा के रूप में है, तो लड़के जो है वो, लड़का जो है वो बहुवचन है और क्रिया जो है वो भी बहुवचन है। ओके, आदर देने के लिए सदा बहुवचन का प्रयोग होता है। आदर देने के लिए, रिस्पेक्ट देने के लिए सदा बहुवचन का प्रयोग होता है। जैसे पिताजी चले गए, पिताजी चले गए, जहां भी हम आदर देंगे, किसी को रिस्पेक्ट देंगे, वहां बहुवचन का प्रयोग होगा। आप बैठ जाएं, आप बैठ जाएं। कुछ शब्दों का प्रयोग हमेशा बहुवचन में होता है। जैसे कुछ शब्द बेटा बनाए गए हैं जिनका प्रयोग हमेशा बहुवचन में होता है, जैसे आंसू, दर्शन, हस्ताक्षर आदि।
राम की आँखों में आँसू आ गए, राम की आँखों में आँसू आ गए। मुझे साधु महाराज के दर्शन हो गए, मुझे साधु महाराज के दर्शन हो गए। कृपया हस्ताक्षर कर दें, कृपया हस्ताक्षर कर दें। यहाँ पे आशु दर्शन हस्ताक्षर और भी ऐसे शब्द हैं जिन्हें हम हमेशा बहुवचन के रूप में प्रयोग करते हैं, वो हमारा एक वचन नहीं होता। कुछ शब्दों का प्रयोग हमेशा एक वचन में होता है। जिस तरीके से कुछ शब्दों का प्रयोग हमेशा बहुवचन में होता है, उसी तरीके से कुछ शब्दों का प्रयोग हमेशा एक वचन में होता है। जैसे जनता, पानी, दूध, बारिश आदि। जनता हुंकार उठी, पानी बरसने लगा, थोड़ा दूध ले आओ। ओके बेटा, तो ये सब ऐसे ऐसे और भी शब्द हैं जिनका प्रयोग हम सिर्फ़ एक वचन में कर सकते हैं। वचन बदलने के कुछ नियम। वचन बदलने के कुछ नियम हैं। शब्द के अंत में आने वाले आ को ए बनाएँ। जो शब्द के अंत में आने वाले, जैसे खे, खा, आख आख आ गया ना, लास्ट में आख, ख आ गया ना, तो इसको आ को क्या बनाए? ए, खे, क्या बनाए? ए, खे। इसी तरीके से अंत में आने वाले आ को ए बनाए तो वचन बदलता है। जैसे आंखें हो गया, आंख अ और खे में ए। समझ में आया बेटा? भैंस भैंसे, रात रातें, मेज मेजें, पुस्तक पुस्तकें, बहन बहनें। ओके, और कुछ शब्द और हैं। शब्द के अंत में आ से ए बनाकर, जैसे कपड़ा, लास्ट में आ आ गया, कपड़ा आ, और आ की जगह पे क्या बना दे बहुवचन बनाते समय? ए। क्या बना दे? ए। कपड़ा कपड़े, ड़े, ए, ए आया ना, तो कपड़ा कपड़े, छाता छाते, घोड़ा घोड़े, बच्चा बच्चे, झगड़ा झगड़े, बेटा बेटे। उसी तरीके से शब्द के अंत में आने वाले आ में ए लगाकर शब्द वचन परिवर्तन परिवर्तित करना होता है। जैसे माला, माला लास्ट में क्या आया? आ, ला, आ, माला आ आया। अब आ की जगह पे हम ए लगाएँगे, जैसे माला ए, माला ए, तो क्या आ गया? ए, मालाएँ, माला मालाएँ। आ की जगह पे क्या लगाएँगे? ए लगाएँगे। सभा सभाएँ, महिला महिलाएँ, सुविधा सुविधाएँ, माता माताएँ, कविता कविताएँ। उसी तरीके से उ ऊ या औ शब्द के अंत में आए तो उनमें ए जोड़कर भी वचन बदला जाता है, बदल जाता है। क्या है? उ ऊ, ये छोटा उ है, ये बड़ा उ, उ ऊ या औ, उ आए या उ आए या औ आए, शब्द के अंत में आए, शब्द के अंत में आए, अगर उ शब्द के अंत में आए या उ आए शब्द के अंत में या औ आए शब्द के अंत में, तो हम उसमें क्या लगाएँगे? ऐ लगाएँगे। ए, सॉरी, उसमें क्या लगाएँगे? ए लगाएँगे। क्या लगाएँगे? ए लगाएँगे। जोड़कर भी वचन बदल जाता है। जैसे बहू, बहुए, ये आया ना, बहू, उ आया ना, बहू, उ आया, अभी छोटा उ नहीं है, बड़ा उ, बहू, उ, उ आया, तो यहाँ पे क्या, यहाँ भी हो जाएगा ये बहुए। और ऋतु, छोटा उ आ गया, उ, ऋतु, उ आया, तो यहाँ भी उ, ऋतु, उ आया, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा? ऋतुएँ। फिर गौ, गौ में धातु, धातुएँ, वस्तु, वस्तुएँ। अब यहाँ पे गौ औ आ गया ना, औ, देखिए औ, औ की जगह पर भी हम क्या लगाएँगे? ऐ। औ की जगह पर भी हम क्या लगाएँगे? ए। तो गौ, गौएँ। ओके बेटा। ई या ई, ई या ई शब्द के अंत में हो तो ई या ई, ई या ई, ई बनाता है और या आगे जुड़ जाता है, इससे वचन परिवर्तित होता है। इसको बेटा हम नेक्स्ट वीडियो में समझाएँगे। Okay, thank you.